आयूर्वेद चिकिस्ता को लेकर लोगों का विश्वास और रुजहान बढ़ा है रीवा में आयूर्वेद एक संजीवनी आयूर्वेद एवं पंचकर्म सेंटर का उदगाटन के साथ वरिष्ट वैद्यों का सम्मान किया गया इस दोरान डॉक्टर प्रदीप सिंग ने कहा कि आज के समय में आयूर्वेद में रोगों का कारगार इलाज है केवल आयूर्वेद ही ऐसा है जिसमें रोगों को जड़ से समाप्त करने की शमता है आयूर्वेद चिकिस्ता के प्रती बढ़ते विश्वास को देखते हुए रीवा में संजीवनी आयूर्वेद एवं पंचकरम सेंटर की शुरुवात की गई आयोजन में मुख्य अतिति के तौर पर रीवा सांसत जनादन मिश्रा, विधायक नागेन सिंग, विधायक दिवेरा सिंग, महराजा पुषपरा सिंग के साथ मुख्य बन सरक्षक, एके सिंग मजूद रहे कारेकरम का संचालन राम विहारी शर्मा ने किया, इस दोरान वरिष्ट वैद्धियों का सम्मान किया गया और उनके अनुभर लिये गए कारेकरम को लेकर बताया गया कि इस आयरवेद सेंटर में शीरोधारा पंचकर्म लीज त्रैपी के साथ सभी रोगों का इलाज किया जाएगा मरीजों का इलाज अनुभरी डॉक्टर्स करेंगे कारकरम को लेकर सांसत जनादा मिर्शा ने कहा कि हमारी पूरानी इलाज पद्धती कारगर थी लेकिन समय के साथ लोगों ने आरवेद को भुला दिया लेकिन कोरोना के समय फिर इसी आरवेद ने काड़ा दे कर लोग की जान बचाई उन्होंने कहा कि यह प्रसंदता की बात है कि लोगों में आरवेद के इलाज के प्रति विश्वास बढ़ा है वही रीवा के महराज अपुषपरा सिंग ने कहा कि आरवेद जैसा इलाज आज किसी पद्धती में नहीं है एक प्रति स्वास बढ़ा है आरवेद के प्रति एकर हम बंचे मोफिक रूप से मोबाइल से सोसल मीडिया से यह उनों को माध्यम सो संचार माध्यम से यह पद्धत के तारीफ हो चाहिए प्रसंसा हो चाहिए और यह पद्धती में लगे जिवायत है राक्तर हैं उनका सम्म प्रति प्रति यह प्रति अदर यह संजीवनी है उनके जानकारन का हम पंचे इकत्र करके वह संजीवनी का सही जगा पे इस्तिमाल करवाए संजीवी आरवेद और पंचकर्म सेंटर के डॉक्टर प्रदीत सिंग ने बताया कि आरवेद में करीब करीब सभी बीमारियों का इलाज किया जाता है इस सेंटर में सभी तरह के मरीजों का इलाज होगा नोंने बताया कि पंचकर्म से मौसमी बीमारियों से लेकर सभी तरह की बीमारियों का इलाज किया जाता है। अनुभवी डॉक्टर्स मरीजों का बेतर धंग से इलाज करेंगे। की बीमारियों का इलाज करेंगे। की बीमारियों का इलाज करेंगे। का इलाज कुलन उन्जा को प्राण से थे इलाज ऑट्र कशे साले हुँडू आप देख रहे हैं दखल न्यूज